नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। अडानी मामले को लेकर आज कांग्रेस पार्टी की तरफ से देश भर में तेईस बड़ी प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। वहीं उत्तर प्रदेश कांग्रेस कार्यालय के प्रदेश मुख्यालय पर राष्ट्रीय प्रवक्ता Supriya Shrinate की अध्यक्षता में प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा और गौतम अडानी के रिश्ते को लेकर कटाक्ष करते हुए कहा कि ये रिश्ता क्या कहलाता है और एक नया नाम देते हुए मोडानी से संबोधित किया। साथ ही साथ सवाल करते हुए कहा कि इतनी जल्दी देश के 602 से 2 नंबर के सबसे अमीर कैसे हो सकते हैं। वहीं प्राइम टीवी से खास एक्सक्लूसिव बातचीत में Supriya Shrinate ने क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनाते हैं।
अडानी मामले को लेकर आज देश के कई हिस्सों में कांग्रेस पार्टी अहम प्रेस वार्ता कर रही है। उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी की तरफ से आज प्रदेश कार्यालय पर प्रेस वार्ता की गई। ज्यादा बातचीत के लिए राष्ट्रीय प्रवक्ता Supriya Shrinate हमारे साथ हैं। मैम, आज आप तमाम सवाल केंद्र सरकार से पूछी हैं प्रेस वार्ता के माध्यम से। आपने कहा ये रिश्ता क्या कहलाता है, आपने मोडानी नाम दिया है, क्या कहेंगे?
इसको और क्या नाम दें हम? भाई मोदी और अडानी जी कितने प्रगाढ़ संबंध हैं। 609 नंबर से उठाकर उनको नंबर दो पर विश्व के सबसे अमीर सूची में डाल दिया गया था। कैसे किया गया? हर नियम हर कानून बदला गया, रातों रात बदल दिया गया। छः छः एयरपोर्ट फाइनेंस मिनिस्ट्री और नीति आयोग कहता है एक आदमी को नहीं देने चाहिए, कानून बदल दो। पोर्ट नहीं देने चाहिए, कानून बदल दो। एसईजेड कानून बदल दो। अडानी को एक छत्र राजपोर्ट में, एयरपोर्ट में, डिफेंस में, रिन्यूएबल एनर्जी में, सीमेंट में, फूड और एग्रीकल्चर में दिया गया। और आज हालात ये हैं कि अडानी जी टॉप टेन टैक्स पेयर में भी नहीं है, तेईस हज़ार लोगों को मात्र उन्होंने नौकरी दी है। आक्षेपों के घेरे में है। उनके ऊपर क्या आक्षेप है कि उन्होंने शेल कंपनीज के माध्यम से बेनामी पैसा बाहर से लाकर लगाया है। क्या सरकार ये नहीं जानना चाहती कि ये पैसा किसका है? सरकार के कोई भी रेगुलेटर इस पर कुछ क्यों नहीं कह रहे हैं? क्योंकि अडानी और मोदी जी के प्रगाढ़ रिश्ते हैं। अडानी और मोदी जी के इन रिश्तों की वजह से आज रेगुलेटर्स चुप हैं, उनके हाथ बांधे गए हैं। लेकिन सदन में दो घंटे चालीस मिनट का भाषण लोकसभा और राज्यसभा का मिलाने के बाद इस देश को यह समझ में आ गया कि लोकतंत्र को ताक पे रखकर अपने मित्र को बचाने का काम प्रधानमंत्री मोदी कर रहे हैं। उनके मुंह से अडानी का अ नहीं निकला, गला जरूर सूखा और उस सूखते गले को वो पानी जरूर पिलाते रहे।
आप कह रही है मोनोपोली क्रिएट किया जा रहा है, पूरी तरह से एकाधिकार पैदा किया जा रहा है।
बिल्कुल मोनोपोली है। Is Adani not a monopoly in ports, airports, food, agriculture, renewable energy, cement, defence, so many sectors Adani को मोनोपोली बनाई गई और वो मोनोपोली सरकार ने बनाई है नियम कानून को ताक पर रखकर और बदलकर रातों रात।
मैम, कानपुर में एक हादसा हुआ जिसमें माँ बेटी की मौत हो गई, और आप क्या कहेंगे?
मुझे लगता है ये बहुत अमानवीय हादसा है। मुझे लगता है ये बहुत अमानवीय हादसा है, ये दर्दनाक है। ये इस सरकार का, इस तंत्र का असली चाल चरित्र और चेहरा दिखाता है। ये उजागर करता है कि उत्तर प्रदेश में कानून और शासन का राज, कानून और मर्यादा का राज नहीं है, न लोकलाज से ये शासन चल रहा है। ये शासन एक ब्रूट तरीके से चलाया जा रहा है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जिन लोगों की आंखों पर पट्टी बंधी और जो ये काम कर रहे हैं, वो इस देश के लोकतंत्र के साथ तो खिलवाड़ कर ही रहे हैं, वो लोक पर, आज लोगों पर उनका तंत्र भारी हो गया। एक माँ बेटी जिंदा जल जाती है, खाक हो जाती हैं, एक पूरा परिवार नष्ट हो जाता है और आपका बुलडोजर बेधड़क चलता रहा। थोड़ा तो खौफ लोगों का भी करिए।
आखिरी सवाल, भारत जोड़ो यात्रा सफल रही, उसके बाद आप लोगों की पार्टी की तरफ से हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा शुरू की गई है, कितना सफल हो रहा है ये यात्रा?
बहुत सफल हो रहा है। हाथ से हाथ जोड़ो गो टू कैंपेन है, हम लोग घर घर जाके बात कर रहे हैं। भारत जोड़ो यात्रा असीम सफलता रही, लोग आकर जुड़े राहुल जी से, उन्होंने अपने मन की बात कही, उन्होंने अजनबियों को गले लगाया, लोगों के आंसू पोंछे। जब कश्मीर में हम लोगों ने उस यात्रा का फिजिकल समापन किया, क्योंकि ये यात्रा तो देखिए सतत चलती रहेगी, जो मुद्दे हमने उठाए हम जब जब उठाएंगे वो यात्रा का ही तरीका होगा। लेकिन नफरत के बाजार में मोहब्बत की जो दुकानें खोलने की उन्होंने बात करी है वो ज़रूर खुलेंगी भी और पनपेंगी भी। धन्यवाद।
शुक्रिया हमसे बात करें। तो हमारे साथ कांग्रेस पार्टी की राष्ट्रीय प्रवक्ता Supriya Shrinate थी, जिनका साफ तौर पे कहना है कि केंद्र सरकार अपनी मिली भगत के साथ कुछ चंद उद्योगपतियों को बढ़ा रही है। साथ ही हमारा जो यात्रा है भारत जोड़ो यात्रा, उसके बाद हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा है वो लोगों के बीच अच्छा कहीं ना कहीं इम्पैक्ट देते हुए नजर आ रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट विजय के साथ विभांशु, prime TV lucknow.
गोस्वामी तुलसीदास रचित रामचरितमानस पर सियासी घमासान थमने का नाम नहीं ले रहा है। हर रोज इस विवाद में नए नए अध्याय जुड़ते जा रहे हैं। सपा कार्यालय के बाहर एक और होर्डिंग लगी है, जिस पर मानस की चौपाइयों पर आपत्ति के साथ इसे बैन करने की मांग की गई। पहले सपा एमएलसी ने इस मामले को उठाया और अब राकेश प्रजापति ने इस मामले को हवा दे दी है।
रामचरितमानस को लेकर विवाद अब थमने का नाम नहीं ले रहा है। उत्तर प्रदेश में इस विवाद में लगातार रोज नए चैप्टर ऐड होते चले जा रहे हैं। इस समय हम सपा कार्यालय के बाहर हैं और सपा कार्यालय के बाहर एक होर्डिंग लगी हुई है जिसे आप देख सकते हैं। ये होर्डिंग डॉक्टर राकेश प्रजापति ने लगाई है, जिसमें ये लिखा हुआ है कि जे बरनाधम तेल कुम्हारा स्वपच किरात कोल कलहारा। इस समय राकेश प्रजापति जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हम उनसे बातचीत करेंगे। आपने एक होर्डिंग लगाई है और होर्डिंग और पोस्टर वार लगातार जो है रामचरितमानस विवाद के बाद गहराता चला जा रहा है। इस होर्डिंग लगाने का मकसद क्या है?
मकसद साफ है, इस रामचरितमानस में जो चौपाई लिखी हुई है आपने पढ़ी दी, जे वरनाधम तेल कुम्हारा सो पच किरात कोल कलवारा। इसमें जो सात आठ जातियां ली गई हैं, कोल कलवारा, उसमें एक जाति मेरी भी है। डॉक्टर राकेश प्रजापति जैसा नाम है मेरा, उसमें कुम्हार शब्द को लिया गया है और उसमें कुम्हार शब्द को ये कहा गया ये नीच है। उसमें माननीय प्रधानमंत्री जी मोदी जी की भी जाति है, मोदी जी भी कहते हैं मैं पिछड़े वर्ग का हूं और वो अपनी को अपने आप को तेली जाति का बताते हैं, उसमें तेली जाति भी ली गई है। तो प्रधानमंत्री जी ये शायद सहन कर जाए, लेकिन मेरे जमीर को ये सहन नहीं हुआ कि मेरे जाति को कोई नीच बताए। रामचरितमानस, जिस रामचरितमानस में मुझे नीच बताया जा रहा है, मैंने उस रामचरितमानस से या तो इस चौपाई में संशोधन होना चाहिए, और अगर संशोधन नहीं होना चाहिए इस चौपाई को हटना चाहिए, और नहीं हटती है तो रामचरितमानस बैन होनी चाहिए।
आपने कहा चौपाई में संशोधन होना चाहिए, तो गोस्वामी तुलसीदास क्या फिर आके संशोधन करेंगे, क्योंकि आपने भी रामचरितमानस पढ़ी नहीं है, ऐसा आप कह रहे हैं।
नहीं नहीं, मैंने रामचरितमानस कभी नहीं पढ़ी, मैं सीधी बता रहा हूँ। मैंने रामचरितमानस इसलिए नहीं पढ़ी क्योंकि आज आप जानते हैं अगर देश चल रहा है तो संविधान से चल रहा है। आप भी पढ़े हैं, आप बताइए, आप यहाँ पत्रकार बने, क्या रामचरितमानस बन करके पढ़े या अपना कम्युनिकेशन का कोर्स पढ़कर पढ़े? कम्युनिकेशन का कोर्स पढ़ करके ही पढ़े होंगे, रामचरितमानस बन करके नहीं पढ़ सकते।
सदियों पुराना ये ग्रंथ लिखा गया है, लेकिन विवाद जो है कुछ दिन पहले से शुरू हुआ है लगातार, और ये विवाद बढ़ता ही जा रहा है। अ, अ, कुछ दिन पहले एक अ, निजी चैनल के कार्यक्रम में स्वामी प्रसाद मौर्य और महंत राजू दास के बीच झड़प भी हुई थी, जिसके बाद स्वामी प्रसाद मौर्य ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि उन्होंने प्रधानमंत्री, प्रमुख सचिव सबको जो है पत्र लिखा है कि उनकी जो हत्या कराना चाहती है सरकार, और तमाम तरीके की बातें भी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में की हैं।
देखिए, इसमें तो सीधी सी बात यह है कि जो महंत हैं राजू दास, मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा है राजू दास को फरसा लाने की जरूरत क्यों पड़ी, बताइए भाई। उन पर अगर इतनी सिद्धि है, उतनी इतनी उन पर ताकत है, इतनी वो तंत्र विद्या जानते हैं, मंत्र विद्या जानते हैं, तो वहीं से अयोध्या में बैठे ही बैठे कोई मंत्र फूंकते और स्वामी जी को भस्म कर देते, मुझे भी भस्म कर दे। हम जैसे लोग जो शूद्र विचारधारा के हैं, उन विचारधारा के सभी लोगों को वहीं से बैठे बैठे क्या कर देना चाहिए, उन्हें मंत्र दे करके फूंक देना चाहिए। अगर नहीं भैया ये बताइए 21 लाख रुपए उन पर कहाँ से आए? मेहनत है तो इक्कीस लाख रुपए कहाँ से आए? वो पैसा कहाँ का है 21 लाख रुपए? वो पैसा कहीं ना कहीं मंदिरों में चढ़ावा का है। और चढ़ावा कौन करता है? सबसे ज्यादा पिछड़ा समाज करता है। पिछड़ा समाज बेचारा पूरे दिन मेहनत करता है, पूरे दिन अपनी मेहनत से कमाई करता है और जाकर के वहां चढ़ा देता है। वो, वो चढ़ावे के रूप में आए हुए पैसे दूसरों की हत्या में चढ़ाएंगे। ये नए रूप में एक प्रकार के आतंकवादी हैं।
ये बताइए कि स्वामी प्रसाद मौर्य के समर्थन में कुछ लोगों ने लखनऊ में ही रामचरितमानस की पंक्तियां जो हैं वो जलाई थी, और आज आपने एक बोर्डिंग लगाकर उन पंक्तियों को लिखा हुआ है कि जो जातियां हैं कुम्हार और तेली, उसका अपमान किया जा रहा है। तो क्या कहीं ना कहीं आप उन लोगों का समर्थन कर रहे हैं जो धार्मिक ग्रंथों को जला रहे हैं?
नहीं, धार्मिक ग्रंथों को नहीं जलाया गया था, उनकी एक पेज था, उस पेज को जो फोटो स्टेट थी उस पेजों को जलाया गया था। ऐसे तो प्रधानमंत्री का हम पुतला पुतला फूंकते हैं, मुख्यमंत्री का पुतला फूंकते हैं, तो क्या मुख्यमंत्री को जला देते हैं, प्रधानमंत्री को जला देते हैं? ना जाने कितने मंत्रियों, कितने डीएम का पुतला फूंकते हैं, फूंकते नहीं फूंकते हैं, तो बताइए क्या उन्हें जला देते हैं? वो केवल क्या था, उसकी फोटो स्टेट थी और सबको बेल मिल चुकी है, सबको बेल मिल चुकी है,
समाजवादी समाजवादी पार्टी ने दो महिला कार्यकर्ताओं को, ऋचा सिंह और रोली तिवारी को निष्कासित कर दिया है पार्टी से। तो क्या लगता है कि कितना बड़ा ये फैसला है, क्योंकि आने वाले समय में लोकसभा का चुनाव हो रहा है, और क्या फर्क पड़ेगा इससे?
कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ऋचा सिंह को दो बार माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने टिकट दे दिया, उस विधानसभा से दे दिया जहां पर किसी पिछड़े वर्ग को लड़ा दे। इस बार राष्ट्रीय अध्यक्ष जी उस सीट से 101% विधायक बनेगा उस सीट से, 101% किसी को भी लड़ा दे, क्योंकि ऋचा सिंह को उनकी जाति का वोट नहीं मिला।
बाकी सब पार्टी का जो बेस वोट है, बेस वोट बैंक है वो मिला, लेकिन किसी उनकी जाति का बिल्कुल भी वोट नहीं मिला।
ऋचा सिंह और रोली तिवारी जो है वो सवर्ण समाज से आती हैं, दोनों को निष्कासित किया जा रहा है। तो क्या इस बात का डर नहीं है कि सवर्ण समाज का वोट जो है, जो बच्चा कुचा वोट सपा को मिलता रहता था, वो खिसक जाएगा?
नहीं, देखिए, केवल जो जिनकी महत्वाकांक्षी लोग होंगे, जो अपनी महत्वाकांक्षा होंगे, देखिए विश्वनाथ सिंह जी थे, विश्व, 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 विश्व प्रताप सिंह थे, बीपी सिंह जी थे, उन्होंने मंडल कमीशन की शर्त लागू की। तो ऐसे लोग भी हुए हैं, ऐसे लोग हुए हैं जिन्होंने पिछड़ों के लिए काम किया है। आज भी पिछड़ों के लिए बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है केवल वो लोग नाराज होंगे, उनसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि वो मत, मौका परस्त लोग हैं, मतलबी लोग हैं, अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षा के लिए समाजवादी पार्टी में हैं।
क्या समाजवादी पार्टी आने वाले समय में सिर्फ पिछड़ों और दलितों का मुद्दा लेकर लोकसभा में चुनाव में जाना जाना चाहती है, इसलिए इस प्रकार की एक्शंस और इस प्रकार की कार्रवाई की जा रही है?
नहीं नहीं, इस तरीके का कहीं इसमें कोई, इसमें क्या कहीं ऐसा लिखा गया है? रामचरितमानस क्या उन्हीं का है? नहीं है। रामचरितमानस सभी का है, पिछड़ों का भी है, शूद्रों का भी है, सवर्णों का भी है। केवल हमारी, केवल हमारी मांग ये है, केवल हमारी मांग ये है कि रामचरितमानस से जो लगभग आठ दस चौपाइयां हैं, एक चौपाई और भी है, ठीक है ना, शूद्र, ढोल, गंवार, पशु, ये सब एक जैसे बता दिया और सबको ताड़ना का अधिकारी बता दिया।
आप एक तरफ एक
बताइए, आपकी भी बहन बेटी होंगी, आपकी भी माँ होंगी, आपकी माँ क्या पशु है? मैं ना,
ताड़ना का अर्थ उन्होंने बताया था कि शिक्षा से संदर्भ में आता है इसका।
ठीक ठीक, हम हमने मान लिया ताड़ना का अर्थ था शिक्षा है, क्या पशुओं को शिक्षा कौन सी दी जाती है? उसी चौपाई में कहा गया है ताड़ना के अधिकारी, पशुओं को शिक्षा कौन सी दी जाती है? कौन सा स्कूल खुलवाया, कौन सी यूनिवर्सिटी खुलवाई उन्होंने पशुओं के लिए? ये सिर्फ भाव को बदलने का प्रयास कर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं।
तो ये थे हमारे साथ डॉक्टर राकेश प्रजापति, जिन्होंने सपा कार्यालय के बाहर एक होर्डिंग लगा रखी है। हमसे बातचीत करने करते हुए उन्होंने बताया कि चौपाइयों को हटा दिया जाना चाहिए या फिर रामचरितमानस को बैन कर दिया कर देना चाहिए। वीडियो जर्नलिस्ट विजय के साथ मैं विवेक शाही, prime TV, lucknow.
इस खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।